पहली सुबह ससुराल में बर्तन गिरने की आवाज़ से शिखा की आंखें खुल गई। घड़ी देखी तो आठ बज रहे थे। वह हड़बड़ा कर उठी और मम्मी जी ने कहा था, कल सुबह जल्दी उठना, तुम्हारी कल रसोई की रस्म करनी है, हलवा पूरी बनाना है और अभी तक कैसे सो सकती हूँ, अब क्या होगा, पता नहीं क्या सोचेंगे ससुराल वाले, कहीं माँ जी गुस्सा ना हमसे और उसे रोना आ रहा था। दादी ने कहा था ससुराल है, थोड़ा संभल कर रहना और सुनो, किसी को कुछ कहने का मौका नहीं देना। तुम और सुनो, सुबह जल्दी उठना और नहा धोकर साड़ी पहनकर तैयार हो जाना और अपने बड़ों का आशीर्वाद लेना। कोई काम ऐसा न करना जिससे तुम्हारे माँ बाप को ताने सुनने पड़े। किसी तरह वह भागी दौड़ी करते तैयार हुई और आईने में अपना चेहरा देखना भूल गई, बिंदी सिंदूर लगाना भूल गई। तभी याद आया तो बिंदी और सिंदूर लगाया और कमरे से बाहर निकली। जिस तरह हड़बड़ी में शिखा कमरे के बाहर आई तो उसके चेहरे पर साफ दिख रहा था और वह भागती हुई रसोई में गई और उसे इस तरह हड़बड़ाते हुए देखकर सासू माँ ने अचानक से उसकी तरफ देखा और मुस्कुराकर बोली, आओ बेटा, नींद ठीक से आई या नहीं? जल्दी से बोली, जी माँ, नींद आई, मगर ज़रा देर हो गई, इसलिए सुबह जल्दी आँख खुल नहीं पाई, लेकिन बहुत ज़्यादा डर गई थी। कोई बात नहीं बेटा। शिखा हैरान हो गई। तभी सासू माँ ने प्यार से उसकी तरफ देखा और बोली, इसे हाथ से छू लो। और सासू माँ ने उसे कहा, बनाने के लिए पूरी ज़िंदगी पड़ी है मेरी प्यारी गुड़िया, वैसे बहू के तो हंसने खेलने के दिन हैं, मैं तुमसे कभी नहीं काम करवाऊंगी, किचन का आज रस्म के लिए काफ़ी है। अपनी सासू माँ से गले लगकर रोने लगी। आशा करती हूँ कि आपको यह कहानी अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।